नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, मैं हूं आपके साथ जूही सिंह। लखनऊ में आज मानसून सत्र का आखिरी दिन है, जहां सदन शुरू होते ही सपा ने वॉकआउट कर लिया। साथ ही सपा ने सदन के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। इसके साथ ही सपा विधायकों ने सदन से पार्टी दफ्तर तक पैदल मार्च किया, जिसमें सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी शामिल हुए। वहीं अखिलेश यादव ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि सदन का समय नहीं बढ़ाने के कारण पार्टी ने वॉकआउट किया है। कई मुद्दों पर सदन में बात नहीं हुई है। गन्ना किसानों का अब तक भुगतान नहीं किया गया है। साथ ही बेरोजगारी पर अभी तक सदन में चर्चा नहीं हुई है। आपको बता दें कि सपा का यह पैदल मार्च बिना इजाजत के किया गया है। खबर अलीगढ़ से है। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की एक हिंदू छात्रा के साथ लव जिहाद का मामला सामने आया है। छात्रा के पिता ने आरोप लगाया कि फैशन डिजाइनिंग का कोर्स करने के दौरान उनकी बेटी को गैर समुदाय का युवक अपने साथ ले गया और शादी कर ली। मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस तत्काल मुकदमा दर्ज कर जांच में जुट गई है। पुलिस का दावा है कि जल्द ही लापता छात्रा को सकुशल बरामद कर लिया जाएगा। सी ओ अशोक कुमार ने बताया कि लापता छात्रा की बरामदगी के लिए पुलिस की चार टीमें गठित की गई है और एक युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। खबर गाजीपुर से है। पिछले दिनों झारखंड के सरायकेला से ट्रक लोड कर आ रहे ट्रक ड्राइवर की हत्या कर लूट करने वाले तीन अभियुक्तों को गाजीपुर पुलिस ने सुहवल थाना क्षेत्र में गिरफ्तार किया था, जबकि दो फरार हो गए थे। आज कोतवाली क्षेत्र के सुखदेवपुर के पास पुलिस के मुठभेड़ में पच्चीस हजार का इनामी बदमाश अतरौली थाना आजमगढ़ निवासी दिलीप यादव के पैर में गोली लगी है, जिसे जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जबकि श्रवण यादव एक बार फिर से पुलिस मुठभेड़ से फरार हो गया है, जिसकी तलाश पुलिस कर रही है।
देखिए, कुछ न दिवस पहले झारखंड से रांची बाईपास न एरिया में एक मर्डर की मर्डर करके न कुछ व्यक्तियों ने लाश वहां पे ड्राइवर की फेंकी थी। एक ट्रक लूट की न घटना सामने आई थी। इस पूरे न प्रकरण में ट्रक और कुछ व्यक्ति जो है वो मुठभेड़ में गिरफ्तार हुए थे थाना क्षेत्र सुहवल में। कुछ व्यक्ति वहां से जो अपराधी थे वहां से फरार होने में कामयाब न हुए थे। आज एक पच्चीस हज़ार रुपये का इनामी दिलीप यादव की सूचना पुलिस को प्राप्त न हुई थी। बैरिकेडिंग डाल के चेकिंग न करते हुए उसको वार्निंग दी गई रुकने के लिए। वे व्यक्ति जब नहीं रुके तो उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी।
खबर गाजीपुर से है। अलीगंज थाना क्षेत्र के केंद्रीय विश्वविद्यालय के पास एस टी एफ और मुख्तार अंसारी गैंग से जुड़े चार बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। इस दौरान यू पी एस टी एफ के साथ लोकल पुलिस की जॉइंट टीम भी थी। लगभग आठ राउंड फायरिंग के बाद पच्चीस हजार का इनामी रवि यादव उर्फ दिग्विजय मुठभेड़ में घायल हो गया। बता दें कि गाजीपुर में पत्रकार की हत्या समेत कई मामलों में वह वांछित था। पुलिस ने चार अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही उनके पास से अर्टिगा कार सहित तीन तमंचे भी बरामद हुए हैं।
रायबरेली से एक बर्थडे पार्टी का वीडियो viral हो रहा है। बर्थडे पार्टी में जश्न के दौरान फायरिंग के साथ तलवार से केक काटा गया। जन्मदिन पार्टी में सैकड़ों की संख्या में युवा मौजूद थे। आपको बता दें कि वीडियो viral होने के बाद से इलाके में हड़कंप मच गया है। viral वीडियो शिवगढ़ थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है। मामला सहारनपुर से है, जहां भीषण हादसे की खबर सामने आई है। दिल्ली देहरादून नेशनल हाईवे पर मोहन के जंगलों में भीषण सड़क हादसा हो गया। दरअसल तेज बारिश की वजह से कई गाड़ियां आपस में टकरा गई और यह हादसा हो गया। इस दौरान उत्तराखंड पुलिस के एक सिपाही की मौत की खबर भी सामने आई है। अलीगढ़ में पुलिस को एक युवक का विजडम पब्लिक स्कूल के सामने से पांच बदमाशों द्वारा अपहरण कर गाड़ी में ले जाने की सूचना मिली है, जिस पर तत्काल मौके पर जाकर जानकारी और जांच की गई। सी सी टी वी फुटेज के आधार पर घटना सच पाए जाने पर तत्काल मौके पर ही टीमों का गठन कर अपराधियों को पकड़ने के लिए अभियान चलाया गया। इस संबंध में पुलिस ने चार लोगों को याकूतपुर पुलिया के पास गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक ये शातिर किस्म के अपराधी हैं, जिनके खिलाफ कई थानों में संगीन धाराओं में मामले दर्ज हैं। श्रावस्ती में आबकारी विभाग की छापेमारी हुई, जिसमें कई अवैध चीजें बरामद हुई है। दरअसल आबकारी विभाग ने विशेष प्रवर्तन अभियान चलाया और टीम ने खेदूपुरवा उल्लहवा के विभिन्न घरों के साथ भयापुरवा के जंगल में भी दबिश दी। यह छापेमारी आबकारी निरीक्षक बलराम सिंह, नामवर सिंह और अरविंद सिंह की टीम ने की। इस दौरान पैंसठ लीटर अवैध कच्ची शराब, पाँच सौ लीटर लहन मौके से बरामद की गई है। आबकारी अधिनियम के तहत दो लोगों पर मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसकी जानकारी जिला आबकारी अधिकारी पी के सिंह ने दी है। खबर श्रावस्ती से है, जहां एक अवैध अपराधी पुलिस के हत्थे चढ़ा है। पुलिस ने अवैध हथियार के साथ गंजी घाट से अपराधी को दबोचा। बता दें कि अभियुक्त का नाम फारूक है, जिसको बारह मई दो हज़ार बाईस को डी एम ने जिला बदर किया था। अब आर्म्स एक्ट के तहत उसे जेल भेजा गया है। इस बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए news world india.